हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। यहाँ पर आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं, ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है 17/11/2022 के डेट में और ये वैकेंसी निकल के आ रही है रेलवे की तरफ से। Railway recruitment cell west central railway की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें केवल आईटीआई के छात्र ही फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। ये वैकेंसी जो निकल के आ रही है आईटीआई पास छात्रों के लिए एक बम्पर वैकेंसी के अंतर्गत नोटिफिकेशन जारी किया गया जबलपुर की तरफ से। यहाँ पर आप लोकेशन भी देख सकते हैं। इसमें आईटीआई के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और ये फॉर्म कब से अप्लाई किया जाएगा तो यहाँ पर आप डेट देखिए, ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिशन डेट जो रखा गया है वो 18/11/2022 रखा गया है। तो 18/11/2022 से ये फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है और online application closing date and time जो रखा गया है वो 17/12/2022 रखा गया है। और ये जो वैकेंसी निकल के आ रही टोटल आप यहाँ पर पोस्ट देखेंगे सेंट्रल रेलवे की तरफ से ये जारी किया गया 2521 यहाँ पर सीट टोटल है, जिसमें आईटीआई के छात्र केवल फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा इसमें आपको डिवीजन अंतर्गत वैकेंसी देखने को मिल जाती है। मान लीजिए आपका फर्स्ट डिवीजन है तो उसमें आपकी कितनी वैकेंसी है और सेकेंड डिवीजन है तो उसमें आपकी कितनी वैकेंसी है। तो ये जब आप फॉर्म भरेंगे तो आप उस समय ध्यान रखेंगे कि किसमें कितनी यहाँ पर वैकेंसी है, उसके अंतर्गत आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। नीचे आएंगे आप स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर आपको डिवीजन देखने को मिल जाता है, जैसे कि जेबीपी डिवीजन यहाँ पर रखा गया और बीपीएल डिवीजन रखा गया है, कोटा डिवीजन है और डब्ल्यूआरएस डी कोटा डिवीजन है और सीआरडब्ल्यूएस यहाँ पर बीपीएल डिवीजन है और एचक्यूजेबीएल डिवीजन है। टोटल यहाँ पर देखिए जनरल की यहाँ पर सीट की बात करें तो टोटल जनरल के लिए आल डिवीजन में 1046 सीट खाली है। एससी के लिए टोटल यहाँ पर 375 सीट खाली है। एसटी के लिए टोटल 181 सीट खाली है। ओबीसी के लिए 674 सीट खाली है और ईडब्ल्यूएस के लिए 245 सीट खाली है। अब आपको भरना किस में ध्यान रखिएगा। देखिए यदि आप जेबीपीएल और डिवीजन के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई करें तो जनरल वाले आप इसमें देख लीजिएगा ऊपर वाले कॉलम में, और एससी वाले इसमें देखिएगा, एसटी वाले इसमें, ओबीसी वाले इसमें और ईडब्ल्यूएस वाले इसमें, और टोटल यहाँ पर देख लीजिएगा कितनी यहाँ पर सीट है। उसके अंतर्गत आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहें तो कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। यदि बात करें इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशन के बारे में, उम्र के बारे में, कितने उम्र के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, उससे पहले मैं आपको बता दूं, बहुत सारे छात्र कहते हैं कि सर आप नोटिफिकेशन प्रोवाइड नहीं करते हैं। देखिए नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए क्या करना है, आपको यहाँ पर आना पड़ेगा, जिसका लिंक मैं आपको दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। यहाँ पर आप जैसे आएंगे तो west central railway की तरफ से 2521 जो यहाँ पर सीट खाली है उसमें यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर इसके बारे में फुल डिटेल्स में पढ़ लेना है। इसके बाद नोटिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन के आगे यहाँ पर आपको एक क्लिक हर नज़र आ रहा होगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक करके नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेना है, आसानी से ये आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा। अब आपको डाउनलोड करने के बाद ऐसे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं।
जिसमें आपको उम्र के बारे में जानकारी दी गई, कितने उम्र के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। ये जो आपकी वैकेंसी है इसमें 15 से यहाँ पर 24 ईयर के जो छात्र हैं वो लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और ये जो आपका उम्र मिलाया जाएगा, जो काउंट किया जाएगा, वो 17/11/2022 से काउंट किया जाएगा। यदि 17/11/2022 से आपकी उम्र 15 से 24 वर्ष हो जाती है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, अन्यथा आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा। इसके बाद यहाँ पर अपर एज लिमिट की बात करें, जिससे कि इसमें कितने रिलैक्सेबल है, तो 5 वर्ष उन छात्रों के लिए मिलता है जो छात्र एस सी एस टी के अंतर्गत आते हैं, मतलब कि उम्र में छूट यहाँ पर दिखाया गया है। एस सी एस टी वालों के लिए 5 वर्ष की छूट है और ओ बी सी छात्रों के लिए यहाँ पर 3 साल की छूट रखी गई है। नीचे आप आ जाएंगे साथियों तो यहाँ पर कुछ अदर भी आपको जानकारी इन्होंने दे रखी है क्वालिफिकेशन के बारे में कि क्या क्वालिफिकेशन आपका होना चाहिए। इसमें ये आपका एलिजिबिलिटी कंडीशन में आप पढ़ेंगे, जो मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो रखा गया इसमें वही कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे जो 10वीं पास है, ध्यान रखिएगा। और इसमें आपका 10वीं में कम से कम 50% मार्क होना चाहिए। यदि 50% से कम मार्क है तो आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते, अन्यथा आप फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। ये जो आपका होना चाहिए यहाँ पर किसी भी बोर्ड से आपका, चाहे यूपी बोर्ड हो या दिल्ली बोर्ड हो या किसी बोर्ड से आपका 10वीं पास होना चाहिए। और इसके बाद यहाँ पर साथ में मांगा गया आपका नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट अर्थात आईटीआई का। आईटीआई जो आपका होना चाहिए एनसीवीटी से है या एससीवीटी से, दोनों लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। नीचे आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन के अंतर्गत इन्होंने कुछ अदर भी जानकारी दे रखी है कि आपका क्वालिफिकेशन जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए और इसको फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है। यदि ट्रेड की बात करें तो आप यहाँ पर ट्रेड देख सकते हैं, बहुत सारे ट्रेड है, हर एक डिवीजन में आपको अलग-अलग ट्रेड देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको कारपेंटर देखने को मिलता है, इसके बाद computer operator cum programming assistant और ड्राफ्टमैन सिविल, इलेक्ट्रीशियन, फीटर और यहाँ पर painter, general, plumber, welder, gas and electric के अंतर्गत देखने को मिल जाते हैं। ये आईटीआई छात्रों के लिए है। और नीचे आप आ जाएंगे तो यहाँ पर और भी आपको वैकेंसी देखने को मिल जाती है, अलग अलग डिवीजन में अलग अलग वैकेंसी है। इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं ब्लैक स्मिथ फाउंड्री मैन और यहाँ पर carpenter, computer operator cum programming assistant, electrician, fitter, painter, general और प्लम्बर। तो इसमें भी आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ये जितने भी यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ ये सब डिवीजन में आपको अलग अलग यहाँ पर सीट देखने को मिल जाती है, क्योंकि अलग अलग डिवीजन है तो अलग अलग जहाँ पर जितनी सीट खाली है उसके अंतर्गत इन्होंने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। यदि सिलेक्शन की बात करें तो सिलेक्शन में आप पढ़ेंगे मेड ऑफ सिलेक्शन में, तो यहाँ पर साफ तौर पे आपको यहाँ पर 6 नंबर पे लिखा हुआ नजर आएगा, selection will be done on the basis of merit list prepared. कहने का मतलब ये कि जो मेरिट लिस्ट इनके द्वारा तैयार किया जाएगा उसी के अनुसार आपका जो है इसमें आपका सिलेक्शन होगा। और ये जो मेरिट लिस्ट है कैसे तैयार किया जाएगा तो इन्होंने खुद बताया है कि जो आपका टेंथ क्लास का जो एग्जामिनेशन का जो यहाँ पर मार्कशीट है उसके अंतर्गत अर्थात दसवीं और प्लस आपका जो आईटीआई का है, आईटीआई का उसके अंतर्गत ये लोग क्या करेंगे, यहाँ पर मार्क को कलेक्ट करके इसका परसेंटेज निकालेंगे और उसी के अनुसार आपका जो होगा इसमें सिलेक्शन होगा। इसका मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा और जब मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा मैं आपको जानकारी ज़रूर दूंगा। कैसे अप्लाई करना है फॉर्म को आप यहाँ पर देख लीजिए। सबसे पहले यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस इन्होंने रखा गया, जो कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई करेंगे उनका जो यहाँ पर फीस चार्ज रखा गया है सौ रुपये यहाँ पर रखा गया, यहाँ पर देख सकते हैं जो छात्र फॉर्म को अप्लाई करेंगे। बाकी जो एसएसटी के जो छात्र आते हैं उनके लिए यहाँ पर कोई भी फीस चार्ज नहीं रखा गया, बिल्कुल फ्री है, तो वो लोग यहाँ पर बिल्कुल फ्री में फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और ये जो पेमेंट है आप कैसे क्रेडिट कर सकते हैं, तो देखिए ये जो पेमेंट है आप डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से, इंटरनेटिंग जो बैंकिंग सुविधा है उसके माध्यम से या ई वैलेट से, ईटीसी मतलब इत्यादि से भी आप कर सकते हैं। आप जो भी यहाँ पर आपकी सुविधा है उसके अंतर्गत कर सकते हैं। फ़ोटो क्या क्या चाहिए और यहाँ पर कितने इसकी साइज होनी चाहिए, ये सारी जानकारी इन्होंने दे रखी है। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो आपको कुछ अदर भी जानकारी इसमें देखने को मिल जाती है ट्रेनिंग पीरियड की। तो ट्रेनिंग आपका जो होने वाला इसमें एक साल का होने वाला है, एक साल इसमें आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे आ जाएंगे साथियों तो यहाँ पर मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट आपका लगेगा। इसके बाद यहाँ पर हेल्प डेस्क में कोई भी आप जानकारी भी पूछना चाहते हैं इसके अंतर्गत जो आपको कन्फ्यूजन है तो यहाँ से पूछ सकते हो या ईमेल के माध्यम से भी आप यहाँ से पूछ सकते हैं कोई भी जानकारी आप पूछना चाहें तो। बाकी इसमें अदर कोई भी जानकारी नहीं दी गई। यदि आप चाहते हैं कि किस यूनिट में कितनी यहाँ पर सीट खाली है तो आप सबसे नीचे आ जाइएगा यहाँ पर नोटिफिकेशन में, क्योंकि सबसे नीचे आप जब आएंगे तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन में यहाँ पर अलग अलग जो यहाँ पर डिवीजन निकाली गई, जैसे कि यहाँ पर डब्ल्यू आर एस कोटा में तो कितनी यहाँ पर सीट है, तो देखिए यहाँ पर शून्य शून्य दिखा रहा है, तो इसमें यहाँ पर कितनी सीटें ये सभी आपको देखने को मिल जाती है। तो जिस आप डिवीजन में फॉर्म को अप्लाई करें सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि उसमें सीट खाली है या नहीं खाली है, उसके अंतर्गत ही आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे।